Hello friends, myself Priya Saini और मैं आप सभी का अपने चैनल Journey of Aim में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। गाइस, आज मैं आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर ये पोएम लेकर आई हूँ। जैसे कि बहुत सारे बच्चों की ये डिमांड थी कि ma'am salutetogurutegbahadur जी पर आप एक पोएम लेकर आइए ट्वेंटी लाइंस की। तो आपकी इम्पोर्टेंस को देखते हुए मैं ये वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ। If you like my video please subscribe my channel, like my video and share my video to your all lovely friends family. तो चलिए स्टार्ट करते हैं salutetogurutegbahadur. तो हमें जो गुरु तेग बहादुर जी हैं उनको सैल्यूट करना है, उनको सलामी देनी है। तो उसी के, आ, उसी के लिए हमें एक पोएम कंपोजिशन लिखना है, एक पोएम कंपोज करनी थी। तो गाइज ये मैंने पोएम आपके लिए लिखी है। तो चलिए शुरू करते हैं। Salute to our Guru Tegh Bahadur, salute to our Guru Tegh Bahadur, we can not forget their sacrifice because he was the great warrior, because he was the great warrior. कि हम गुरु तेग बहादुर जी को सैल्यूट करते हैं और उन्होंने जो सेक्रीफाइस किया है, उन्होंने जो बलिदान दिया है, उसको हम कभी नहीं भुला सकते क्योंकि वो एक ग्रेट वॉरियर हैं। India had become a evil place invaded by the Mughal race. तो जो इंडिया है वो एक बुराई का एक स्थान बन गया था जब यहाँ पर मुगल एम्परर आ गए थे। Aurangzeb was the Mughal king, और मुगल का जो किंग था वो कौन था? औरंगजेब था। And he only wanted one thing, और वो एक ही थिंग चाहता था, मतलब वो एक ही चीज चाहता था, to make all people beg from him to turn a Hindu into Muslim. कि जो, अ, हिंदू लोग हैं वो मुस्लिम में कन्वर्ट हो जाएं, सिर्फ वो यही चीज़ चाहता था। मैं एक बार दोबारा से आपको पढ़ के इसका एक रिदम बता देती हूँ। India had become an evil place invaded by the Mughal race. Aurangzeb was the Mughal king and he only wanted one thing, to make all people beg for him to turn a Hindu into Muslim. ठीक है, इस तरीके से आप लिखेंगे। आगे देखिए गाइज, अगर पोएम अच्छी लग रही हो सभी प्यारे बच्चों को तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आगे भी मैं आपके कंपटीशन से रिलेटेड अच्छी अच्छी पोएम लेकर आती रहती हूँ। तो जो मेरा चैनल है वो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, आपको फ्यूचर में भी सारी चीज़ें यहीं से देखने को मिलेंगी। One day Hindu saint from Kashmir came desperately to his door. O helper of the weak, we beg to you to protect us from the merciless Mughals. तो एक दिन एक संत कश्मीर से वहाँ पर आए और उन्होंने, अ, गुरु तेग बहादुर जी को आवाज़ लगाते हुए कहा, O helper of the weak, मतलब कमज़ोरों की सहायता करने वाले, we beg to you to protect us, हम आपसे ये, उम, कह सकते हैं आपसे ये चाहते हैं कि आप हमारी सुरक्षा करें फ्रॉम द मर्सीलेस मुगल्स, कि जो दयालु विहीन लोग हैं, मतलब जो किसी पे दयालु नहीं करते हैं मुगल्स, उनसे हमारी रक्षा करें। Guru Tegh Bahadur ji worn his turban beautifully and said, O Emperor of Delhi, you may try to convert me, but if you not succeed, then you do Hindu free. कि ओ, फिर जो गुरु तेग बहादुर जी थे उन्होंने अपना जो टर्बन था वो ब्यूटीफुली पहना और कहा, ओ दिल्ली के सुल्तान, अगर तुम इन सबको कन्वर्ट करना चाहते हो कि ये हिंदू से मुस्लिम, मुस्लिम हो जाएं, तो सबसे पहले तुम मुझे कन्वर्ट करो, और अगर यू कैन नॉट सक्सीड, अगर तुम सफल नहीं हो पाए उन्हें कन्वर्ट करने में, तो यू डू हिंदू फ्री, तो तुम्हें सभी हिंदू को क्या रखना पड़ेगा, फ्री करना पड़ेगा। When Aurangzeb came near, but Guru had no fear. Then the executive chopped off the Guru's head. तो जब औरंगजेब उनके पास आया तो जो गुरु थे, गुरु कौन, गुरु तेग बहादुर जी, उनको कोई डर नहीं था। तो उन्होंने, औरंगजेब ने झट से चॉप्ड ऑफ गुरुज हेड, और जो गुरु हैं उनका सिर कलम कर दिया, मतलब तलवार से उनका सर काट दिया। We always remember the devotion of Guru Tegh Bahadur. We salute him by heart because he is the real idol our. ठीक है, तो आज हम उनका जो ये डिवोशन है, उन्होंने जो बलिदान दिया है, उसको हम हमेशा याद रखेंगे। We salute him by heart, हम उसे दिन, हम उन्हें दिल से सलामी देते हैं, सैल्यूट करते हैं। बिकॉज क्यों करते हैं? क्योंकि वही हमारे आइडल हैं, वही हमारे आदर्श व्यक्ति हैं। तो ये आपकी पोयम थी। गाइज, अगर आपको पोयम अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही, अ, एक दो पोयम और मैं इस टॉपिक पर अपलोड कर दूंगी। अगर आपको, अ, मतलब इसी टॉपिक पर और कोई पोयम चाहिए, अ, इससे अदर यही टॉपिक होगा बट पोयम चेंज होगी, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बताएं। अगर आपकी मेजोरिटी ज़्यादा रेस्पॉन्स करती है कि हाँ आपको दूसरी पोयम भी चाहिए, तो मैं उसके ऊपर जल्द ही आपके लिए पोयम लेकर आऊँगी। सिर्फ आपसे यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि कोई भी वीडियो अपलोड हो आपसे मिस ना हो और आप अपने कंपटीशन में फर्स्ट प्राइज़ जीत सकें। तब तक के लिए thank you so much, all the best for your all competitions.